ये वीडियो Class 6 का है और आ, आपका मजमून उर्दू। बच्चों, इस वीडियो में हम लोग सबक नंबर छः पढ़ेंगे। सबक नंबर छः, सबक नंबर छः का नाम है Chacha Nehru ka churidar Payjama. Chacha Nehru ka churidar Payjama, इसमें चूड़ीदार पैजामा का ही जिक्र किया गया है, तारीफ़ किया गया है। ये सबक उर्दू के मशहूर नाविल निगार, अफसाना नवीसी, ड्रामा निगार, सहाफ़ी मतलब और फिल्म मेकर ख्वाजा अहमद अब्बास का लिखा हुआ है। सहाफ़ी का मतलब होता है पत्रकार और अफसाना नवीसी यानी अफसाना लिखा लिखने वाला है ना। सहाफ़ी के हैसियत से ख्वाजा अहमद अब्बास बम्बई से शाये होने वाले अखबार बल्डेज़ के उर्दू शुमारे के एडिटर थे एडिटर थे। मतलब जो अखबार बम्बई में छापा जाता था उसका वो एडिटर थे। दो गज़ ज़मीन और सात हिंदुस्तानी वगैरह फिल्में बनाई, जिस पर हुकूमत ने उन्हें इनाम भी दी। ख्वाजा अहमद अब्बास और उर्दू अदीब में तरक्की पसंद तहरीर के तहरीक के अदीबों में शुमार किए जाते थे किए जाते हैं। यानी बड़े बड़े लिखावट जो लिखने वाले शायर थे उनमें उनका शुमार होता है अच्छी तहरीर में। सब और आप जो सबक अब हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं उसमें उन्होंने चूड़ीदार पैजामा का यह तारीफ़ कराया है जो हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू का ख़ास लिबास था। तो चाचा नेहरू हमेशा सफ़ेद खद्दर का चूड़ीदार पैजामा, शेरवानी और सफ़ेद खद्दर की गांधी टोपी पहनते थे। खद्दर यानी सूती का कपड़ा है ना, सूती जो कॉटन भी बोलते हैं जिसे हम लोग। और उस लिबास में बड़े खूबसूरत और सजीले लगते थे। सजीले चूड़ीदार पजामा और शेरवानी न हिंदू का लिबास है और न मुसलमानों का, बल्कि हिंदुस्तानी लिबास है। हिंदू और मुस्लिम तहजीब व तमद्दुन और रहन सहन के मेल मिलाप से जिन चीज़ों ने हिंदुस्तान में जन्म लिया उनमें से उनमें ये लिबास भी शामिल है। मतलब शेरवानी जो है ना लिबास जो है ना हिंदू का है और ना ही मुस्लिम का, वो एक हिंदुस्तानी का है। गोया के चूड़ीदार पैजामा और शेरवानी पहनकर चाचा नेहरू ऐलान करना चाहते थे कि ना मुझे हिंदू समझो ना मुसलमान समझो, सिर्फ हिंदुस्तानी समझो। <coughs> चाचा नेहरू चूड़ीदार पैजामा पहनकर क्या साबित करना चाहते थे कि ना मुझे हिंदू समझो और ना मुझे मुसलमान समझो, मुझे सिर्फ हिंदुस्तानी समझो। दुनिया भर में चूड़ीदार पजामा और शेरवानी चाचा नेहरू की वजह से ही मशहूर हो गई।
दुनिया भर में शेरवानी किसके वजह से मशहूर हुई? चाचा नेहरू की वजह से। और अब अमेरिकन अमेरिकनों ने शेरवानी की वजह पर बनाए हुए नए फैशन के बंद गले के कोटों और वास्ट वास्टकोट वास्कोट वास्कटों का नाम ही नेहरू चेकट रख दिया। जो अमेरिकनों ने बनाया और इसको इसको टोल का नाम क्या रख दिया? नेहरू चेकट। एक बार कर्नल जान्स जॉनसन दिल्ली में गए गए कई दिल्ली में कई हफ्ते कई हफ्ते ठहरे और उनको बार बार चाचा नेहरू से मिलने और बात करने का मौका मिला। वह चाचा नेहरू की वह चाचा नेहरू की काबिलियत, उनके अखलाक और खुलूस के बड़े कायल हो गए। तो चाचा नेहरू का रहना सहना, उनका बोल विचार जो था, उसका वो कायल हो गए, उस पर वो फिदा हो गए। लेकिन चाचा नेहरू की शख्सियत में जो चीज़ अनोखी और सबसे अजीब लगती थी वह उनका चूड़ीदार पजामा था। उनका क्या था? चूड़ीदार पजामा। रोज़ वह ताजुब के से ताजुब से पंडित नेहरू की टांगों की तरफ देखते और सोचते थे कि कैसे कोई आदमी इन पतली पतली मोहरियों में पाँव और टांगें घुसा सकता है। मतलब वो जो कर्नल थे वो बार बार ये सोचते हैं, उनके पाँव को देखते थे और बार बार सोचते थे कि ये किस तरह अपने लोग मतलब ये अपने पैर और टांगों को इसमें <laughs> घुसा सकता है। एक दिन उनसे रहा ना गया और चाचा नेहरू से पूछा, माफ़ कीजिए मिस्टर माफ़ कीजिए मिस्टर नेहरू, मैं हैरत में हूँ कि इस पाजामा में आप कैसे घुस पाते हैं। इस पैजामा में आप कैसे घुस पाते हैं। चाचा नेहरू ने मुस्कुरा कर जवाब दिया कि मैं इसमें नहीं घुसता, ये पैजामा मेरी टांगों में पर चढ़ जाता है। मतलब कर्नल जो थे उसको रहा नहीं गया, वो समझ नहीं पा रहे थे कि इसमें कैसे इसे पहना जाता है, इसमें कैसे पैर घुसाया जाता है और टांग घुसाया जाता है सकता है। तो वह पूछ डाले कि चाचा नेहरू, मिस्टर मिस्टर नेहरू, माफ़ कीजिए, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप इसमें कैसे घुसते हैं। तो चाचा नेहरू ने जवाब दिया, कि मैं इसमें नहीं घुसता हूँ, बल्कि पजामा मेरी टांगों पर चढ़ जाता है। इस पर कहकहा पड़ा, मतलब हंस पड़े। और बाद में चाचा नेहरू ने कर्नल जॉनसन को चूड़ीदार पजामे को टांगों पर चढ़ाने की तरकीब समझाई। चूड़ीदार पजामा टांगों पर चढ़ाने की तरकीब कर्नल को नेहरू, चाचा नेहरू ने बताया। बहुत दिनों की बात है, एक बार लंदन में चाचा नेहरू को तकरीर यानी भाषण के करने के लिए बुलाया गया। मतलब तकरीर यानी भाषण करने के लिए बुलाया गया। उन दिनों वहाँ के लोगों ने उन को अपनी कौमी लिबास में कमी कम ही देखा था। कौमी लिबास यानी वही शेरवानी और शेरवानी लिबास, शेरवानी में कम ही देखा था, क्योंकि नौजवानी के ज़माने में चाचा नेहरू जब विल, विलायत जाते थे तो सूट पहनते थे, लेकिन लेकिन जब से वज़ीर आज़म हुए हिंदुस्तान की इज़्ज़त बरकरार रखने के लिए सिर्फ हिंदुस्तानी लिबास ही पहनते थे, सिर्फ हिंदुस्तानी लिबास ही पहनते थे। हाँ, तो जब वह तकरीर करने खड़े हुए, यानी भाषण करने के लिए वो खड़े हुए, तो तो हाल में जो हाल में बैठे हुए लोग और खुसूसन औरतों में हलचल सी मच गई, क्योंकि वह समझे समझे कि हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म सिर्फ अंडरवियर पहनकर आ गए हैं और पतलून पहनना भूल गए। ये सोचकर हलचल हो गई, हंसना लगे कि जो हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म है वो पतलून पहन कर के आ गए हैं, पहनना भूल गए हैं और अंडरवियर में ही आ गए हैं, क्योंकि वो से चूड़ीदार पजामा पहन कर गए थे। इसके वजह से जो औरतें कभी देखी नहीं थी उस तरह के कपड़े, वो औरतें ये सोच कर के हंसने हंसने लगी। जब से चाचा नेहरू वज़ीर आज़म बनकर दिल्ली आए थे, उनकी शेरवानियाँ, पाजामे और कुर्ते दिल्ली के एक बूढ़े टेलर मास्टर साहब सीते थे। तो चाचा नेहरू को भला कहाँ फुर्सत थी कि वह अपने कपड़ों लत्तों की तरफ तवज्जो दें, यानी उन्हें वो फुर्सत ही नहीं थी कि वो अपने कपड़ा पर ध्यान दें कि क्या है नहीं है। हर बरस टेलर मास्टर साहब खुद आते, चाचा नेहरू की इजाज़त से उनके कपड़ों की अलमीरा अलमारियाँ खोलते, जो शेरवानियाँ, पाजामे, कुर्ते धुल धुल कर पुराने हो गए थे या जिनका रंग उड़ गया था, उनको अलहदा अलहदा यानी अलग करते और जिन कपड़ों की ज़रूरत निकलती उनकी फहरिस्त बनाकर चाचा नेहरू के सामने पेश करते। चाचा नेहरू ये फहरिस्त पढ़ते और कहते, छह शेरवानियाँ, अरे भाई छह की क्या ज़रूरत है, दो से काम चल जाएगा। यानी वो फहरिस्त यानी कुछ बना लिख करके देते कि इतना आपके शेरवानी ख़त्म हो गया, इतना आपको बनाना है। तो वो बोलते थे कि नहीं छः नहीं दो ही में काम चल जाएगा। चंद रोज़ बाद टेलर मास्टर साहब शेरवानियों को कचासी कचासी कर ट्रायल करने आते, यानी वो जो शेरवानी सिल लेता तो वो ट्रायल करने के आते करने आते तो चाचा नेहरू ख़ास तौर से वक्त निकाल कर उनसे मीटिंग कराते। पंडित जी के कर कुर्ते पजामे पाजामे खद्दर के ही होते थे और शेरवानियाँ गर्मी में खद्दर की और जाड़े में कश्मीरी ऊनी कपड़े की, यानी जाड़े में उनकी क्या होती, ऊनी कपड़े की होती। लेकिन और हर कोई हर चीज़ लेकिन और हर चीज़ की तरफ चाचा नेहरू कपड़ों के मामले में कभी कपड़ों के मामले में भी नफासत पसंद थे और जामा ज़ेब भी थे। हर लिबास खुसूसन शेरवानी और चूड़ीदार पजामा उन पर खूब भाता था, यानी अच्छा लगता था। शेरवानी ना ढीली होती ना तंग, बिल्कुल चुस्त और ऐसी फिट आती थी कि लगता था कि बदन शेरवानी में ढल गया है। ये दर्जी की कारीगरी ही नहीं थी, चाचा नेहरू के चेहरे चाचा नेहरू के झुर चाचा नेहरू के झरीरे बदन छुरीली बदन छुरीले बदन का कमाल भी था। उनका महबूब लिबास चूड़ीदार पजामा और शेरवानी उन कसरती घटे हुए सडोल जिस्म और गट्ठे और हुए सडोल जिस्म और उनकी दिल फरेब शख्सियत का ही एक जज़ मालूम होता था और अपनी खामोशी ज़बान से ऐलान करता था, मैं हिंदुस्तानी हूँ, मैं हिंदुस्तानी हूँ, मैं हिंदुस्तानी हूँ। ये चाचा नेहरू का चूड़ीदार पैजामा के बारे में तारीफ़ किया गया था कि चाचा नेहरू जब वज़ीर आज़म बने तो वो चूड़ीदार पैजामा यानी शेरवानी वो ज़्यादा पहनते थे, इसलिए वो चूड़ीदार पैजामा पहनकर, शेरवानी पहनकर वो ऐलान करना करना चाहते थे, ऐलान करते थे कि मुझे ना हिंदू कहो और ना मुस्लिम कहो, ये मैं हिंदुस्तानी हूँ, मुझे हिंद, सिर्फ हिंदुस्तानी समझो, क्योंकि शेरवानी का जो है ना हिंदू का लिबास है और ना ही मुस्लिम का लिबास है। वो ये कहना चाहते थे कि हिंदू।